ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। एक बार फिर कोरोना का खतरा मंडराने की बात कही जा रही है, लिहाजा आज से रियासत कर्नाटक में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रात का कर्फ्यू लगाने का फैसला लिया गया है। ये भी खास बात रही कि कल ही वजीर आला येडियुरप्पा ने रात के कर्फ्यू की जरूरत नहीं की बात कही थी, पर अचानक एक ही दिन में कर्फ्यू की जरूरत कैसे महसूस की गई, इस पर भी सवालात किए जा रहे हैं। वैसे इससे पहले भी कोरोना पर सवाल करने वाला तबका था, आज भी सवाल पूछे जाते हैं, कोरोना आलमी वबा या कोरोना साजिश, इस तरह के दो ख्यालात में बटे लोग भी पाए जाते हैं। अब जब दोबारा कोरोना नए शक्ल में वापसी करने की खबर फैली है तो अब इसका इलाज क्या, क्योंकि अभी तक पहले वाले कोरोना की ही वैक्सीन दस्तयाब नहीं है और नया कोरोना पहले वाले से भी खतरनाक कहा जा रहा है। और इसी के मद्देनजर रात के कर्फ्यू का ऐलान येडियुरप्पा हुकूमत की जानिब से किया गया। इससे पहले महाराष्ट्र हुकूमत ने रात के कर्फ्यू का ऐलान किया था और अमल भी जारी है। यह सवाल उठाना भी लाजिम हो गया है कि आखिर रात के कर्फ्यू से कोरोना को कैसे रोका जा सकता है, इसके पीछे क्या तर्क है। कुछ लोगों ने इसे भी साजिश कहना शुरू किया हुआ है, क्योंकि किसानों का एहतजाज और शिद्दत इख्तियार करने वाला है। लिहाजा इससे पहले भी शाहीन बाग की तहरीक को इसी तरह कोरोना के मद्देनजर खत्म किया गया था। लिहाजा किसान एहतजाज को पूरे मुल्क से हिमायत हासिल हो रही है, यहाँ तक कि विदेशों में भी इसका जिक्र हो रहा है। फिर से मीडिया ने अपना रुख कोरोना की तरफ किया हुआ है। दूसरी बात यह भी है कि नए साल की पार्टियों का दौर भी जारी होने वाला है, लिहाजा रात के कर्फ्यू से तमाम पार्टियों पर अपने आप पाबंदी आ जाएगी। वैसे ईसाई समाज की ईद 25 दिसंबर को है, लिहाजा चर्च में इबादत की इजाजत दी गई। अवाम में इस बात का भी जिक्र करते देखा गया कि चुनाव या चुनावी रैलियों में कोरोना आपको दिखाई नहीं देता और सैकड़ों के इजलास में वजीर आजम मोदी हो या वजीर दाखिला अमित शाह हो, इन्हें कोरोना का एहसास भी नहीं रहता। इससे पहले वजीर आला येडियुरप्पा कोरोना पॉजिटिव पा चुके हैं। अमित शाह को भी अस्पताल में भर्ती किया गया था, लिहाजा इन्हें अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए चुनावी इजलासों में शरीक होना नहीं चाहिए, ऐसा भी लोगों का कहना है। पर बेखौफ होकर कोरोना के दौर में लाखों लोगों के दरमियान इजलासों में शरीक होते रहते हैं। अभी रियासत में पंचायत चुनाव का पहला दौर खत्म हुआ, कल खत्म हुआ, तो आज से रात के कर्फ्यू का ऐलान भी किया गया। इस मामले का मतलब समझने से अवाम का सिर इस तरह फैसले आखिर किस बुनियाद पर लिए जाता है। हजारों लाखों की भीड़ में शक्ति प्रदर्शन के नाम पर अवाम को जमा किया जाता है, तब इन्हें रोकने वाला या इन पर मुकदमे दायर करने वाला कोई नहीं रहता। इंतजामिया खुद इसमें शरीक होकर लीडरों की रहबरी करती रहती है। बेलगाम में ब्रिटेन की खातून को क्वारंटाइन किया गया। ब्रिटेन के लिए हवाई सफर को रोक भी दिया गया क्योंकि कोरोना के नए जरासीम ब्रिटेन में ही पाए जाने की खबर है। लिहाजा तकरीबन 20 के करीब लोग ब्रिटेन से भारत में आने की इत्तला हासिल हुई है। इनकी तलाश भी जारी है। पहले जनता कर्फ्यू, फिर लॉकडाउन, बिहार चुनाव, हैदराबाद चुनाव, फिर वैक्सीन पर बहस, अब फिर एक बार कोरोना की तरफ आवाम का जहन को मोड़ना किस हद तक सही है। एक तरफ स्कूलों को शुरू करने का फैसला रियासत में लिया गया है, एक तरफ रात के कर्फ्यू का ऐलान किया जा रहा है। मतलब अलग अलग फैसले क्यों दिए जा रहे हैं? हुकूमत खुद फैसले लेने में कंफ्यूज नजर आ रही है। ब्रिटेन से नए कोरोना वायरस की आमद पर एहतियात बरतने की बात कही जा रही है तो खुद ब्रिटेन में लॉकडाउन के खिलाफ और कोरोना के वैक्सीन के खिलाफ एहतजाज किए जा रहे हैं। तकरीबन 200 के करीब एहतजाजियों को ब्रिटेन पुलिस ने गिरफ्तार किया। एहतजाजियों का कहना है कि कोरोना और वैक्सीन दोनों भी साजिश है, लिहाजा हुकूमत लॉकडाउन और वैक्सीन को आवाम पर जबरदस्ती थोपने की कोशिश ना करे। वैक्सीन पर राहुल गांधी ने वजीर आजम से सवाल पूछा कि बाहरी मुल्कों में कोरोना की वैक्सीन दी जा रही है, मोदी साहब भारत में कब देंगे? वैक्सीन पर अलग अलग राय सामने आ रहे हैं। मुस्लिम तंजीमों ने दुनिया भर में इसलिए इस, इसे लेने से इनकार किया क्योंकि इसमें पोर्क जिलेटिन यानी सुअर के गोश्त के जिलेटिन का इस्तेमाल किया गया है। पर यूएई के फतवे काउंसिल ने सुअर के जिलेटिन होने के बावजूद भी जायज करार दिया है, लिहाजा इसे मुसलमानों की नाराजगी बरकरार है। भारत में अभी वैक्सीन आई नहीं है और फिर से लॉकडाउन का माहौल बनाना अवाम के जहन में डर पैदा करा, क्योंकि पिछले लॉकडाउन की दिल दहला देने वाली कहानियां आज भी जहनों में ताजा है। अवाम के दिलों में शक पैदा होने के लिए इतनी बात ही काफी है कि सियासी लीडर जब चाहे अपनी मर्जी से लाखों की भीड़ इकट्ठा करते हैं तो यहाँ कोरोना नहीं होता, पर रात में गरीब मजदूर देर रात फैक्ट्री में मजदूरी करने वाला, ऑटो चलाने वाला, कुछ देर रात छोटी चाय की दुकान में इस कड़ाके की ठंडी में अपनी तिजारत करने वाले को तो रात का कर्फ्यू लगा दिया जाता है। आखिर रात में ही कोरोना क्यों आता है, दिन में क्यों नहीं आता? यह सवाल भी जहनों में आना लाजिम है। इसका जवाब तो हुकूमतें ही दे सकती है। अवाम इस पर खामोशी इख्तियार किए हुए। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।